हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपके अपने चैनल India study learn में। दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि बिहार में शिक्षक को लेकर के होगी बहाली। जी हां दोस्तों, बिल्कुल आप सही सुन पा रहे हैं, बिहार में जो है अब शिक्षक की होगी बहाली। पद की बात करें तो आठ सौ चौरासी पदों पे होगी। बिहार के लिए सिर्फ शिक्षकों की होने वाली है बहाली। तो दोस्तों शिक्षक को लेकर के पहले भी न्यूज़ आई थी, उनमें डेट को मेंशन नहीं किया गया था। तो दोस्तों फिर से एक न्यूज़ आई हुई है, इसमें डेट मेंशन किया गया, यानी कब से स्टार्ट है और कब तक भरा जाएगा ये भी मेंशन किया गया है। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखते रहिए, इन सारी बातों इस वीडियो के अंदर जानेंगे। तो दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है, चैनल पे नए आए हो तो प्लीज़ नीचे दिए हुए रेड कलर के बटन को क्लिक करके चैनल को Subscribe कर लीजिए और बेल वाले आइकन के घंटे को भी बजा दीजिए, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पे आपको ऐसे ही तरह तरह के वीडियोस हर रोज़ मिलते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों देख पा रही है आज ही की न्यूज़ है 12 सितंबर 2019 की। तो दोस्तों यहाँ देखिए बताया गया है कि आठ सौ चौरासी पदों पर शिक्षक की होगी बहाली। तो देख पा रहे दोस्तों इसमें बताया गया है जिले के माध्यमिक व प्लस टू के आठ सौ चौरासी पदों पर शिक्षक की बहाली प्रक्रिया सोमवार से शुरू हो गई। बहाली की यह प्रक्रिया छठे चरण के लिए होनी है। डीआईओ चंद्रशेखर राय ने बताया कि रोस्टर अमु अनुमोदन के इस बाद इसे एनआईसी की वेबसाइट पर अपलोड कर दिया जा रहा है। जिन आठ सौ चौरासी पदों पर शिक्षकों की बहाली करनी है उसमें दो सौ इकतीस पद जो है माध्यमिक के लिए है, जबकि छः सौ तिरपन पद प्लस टू का शामिल है। तो देख पा रहे हैं दोस्तों इंटर और मैट्रिक दोनों को मेंशन किया गया है। शिक्षक बहाली की यह प्रक्रिया नियोजन इकाई जिला परिषद, नगर परिषद, नगर पंचायत, महारंजन व मैराव के तहत की जाएगी। इसके तहत जिला परिषद के माध्यमिक के 200 व उच्चतर माध्यमिक के 616 पदों पर बहाली होनी है। नगर परिषद के माध्यमिक में 18, उच्चतर माध्यमिक में 15, नगर पंचायत महा महाराजगंज में माध्यमिक में 8, जबकि उच्चतर माध्यमिक में 9। वहीं ये पंचायत के बारे में भी मेंशन किया गया, उसके बारे में बताया गया है। मेराव में माध्यमिक में 5, जबकि उच्चतर माध्यमिक में 16 पदों पर नियोजन करना है। इसके लिए आवेदन की प्रक्रिया जो है 18 सितंबर से शुरू होगी। तो देख पा रहे हैं दोस्तों इसमें डेट भी जो है मेंशन कर दिया गया है, यानी आपका जो है लगभग कुछ दिनों के बाद जो है ऑनलाइन आवेदन होना स्टार्ट हो जाएगा।
18 सितंबर से शुरू होगी। डीआईओ ने बताया कि वर्ग एक से आठ तक शिक्षक नियोजन के लिए रोस्टर को अंतिम रूप दिया जाएगा। ये दोस्तों टीचर भी मतलब बदली किया जा रहा है, क्योंकि बहुत सारे स्कूलों में जो है फर्जी टीचर भी हैं जिनको नॉलेज भी नहीं रहते, फिर भी पढ़ाने स्टार्ट हो गए। इन सब के वीडियो भी आप देखे होंगे, वायरल भी बहुत हुआ है। तो यही सब लेकर के जो है छठे चरण में इतने सारे पदों को भी बढ़ाया गया है, जिससे कि टीचर की बहाली होनी है। नियोजन संबंधित गतिविधियां में बताया गया है, जिले में शिक्षक नियोजन के तहत 29 जुलाई तक नियोजन इकाई पदों व आवश्यक रिक्तियों के पदों की गणना होगी। पहले जो 29 जुलाई को सारे टीचर की जो है गणना होगी। 27 सितंबर से 9 अक्टूबर तक मेधा सूची तैयार हो जाएगी। 14 सितंबर को मेधा सूची नियोजन समिति द्वारा आमोदन होगा। 19 अक्टूबर उपयोगित मेधा सूची के प्रकाशन 21 अक्टूबर से 4 नवंबर तक और मेधा सूची में उत्पत्ति व 11 नवंबर प्रति को निकारण होगा। डीआईडीओ ने बताया कि 15 नवंबर को मेधा सूची अंतिम प्रकाशन के बाद 18 से 22 के बीच मेधा सूची अभ्यर्थियों के लिए मूल प्रमाण पत्र का मिलाना भी जांच होगी। तो दोस्तों इस टाइप से थी। अगर आप बीएलएड भी किए हैं तो भी आप भर सकते हैं, ठीक है, पीएचडी किए हैं तो भी भर सकते हैं, इंटर पास हैं तो भी आप भर सकते हैं इस फॉर्म को। तो दोस्तों कुछ ही दिनों के बाद ये जो है फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगी टीचर की। जैसे आएगी हम आपको ज़रूर इस वीडियो के अंदर इन्फॉर्म करेंगे और ये भी बताएंगे कि कैसे आपको भरना है। तो दोस्तों ये थी आज की न्यूज़। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो ये कैसा लगा। अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर Subscribe कर लीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं फिर अगली कोई अच्छी वीडियो में, नई वीडियो में। तब तक के लिए टाटा बाबा।